हलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल नर्सिंग रिव्यूज एंक्यूज में दोस्तों कैसे आप उमिद करता हूं अच्छे होंगे दोस्तों अभी अभी एम्स एक्जाम यानि एम्स नर्सिंग का जो एक्जाम होने वाला है जिसके फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं उससे रिलेटेट एक लेटेस्ट अपडेट मिलिये तो आपको बताना मैंने जरूरी शमझा और यह शेर करना जरूरी समझा तो इस वीडियो म में तक जरूर बने रहे हैं वीडियो को लाइक और शेड जरूर कर देना चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथी बेल आइकन को जरूर दबा लेना जिससे आपको आने वाले लेटेस्ट वीडियो के अपडेट मिलती रहे हैं तो दोस्तों इसमें आपको मैं बता दू जहां पर एक अपडेट दिया गया है कॉंपलेशन ओपेमेंट एंड अधर प्रोसेस फोर रजिस्टर्ड कंडिडेट ओफ नर्सिंग ओफिसर रिक्वाइर्मेंट कॉमन इलिजिबिल्टी टेस्ट नोट से 2020 दोस्तों यह है नोटिफिकेशन हम पूरा डाउनलोड कर ले दे हैं इसमें क्या दिया गया है तो यह लीजिए दोस्तों हमारा नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गया है नोटिफिकेशन आल इंडिया इंस्टुट ओफ मेटिकल साइंस के द्वारा निकाला गया है important notice 1-2-2-2020 completion of payment and other process for registered candidate of nursing officer requirement common eligibility test Norset 2020 और यह notification अभी आया है दोस्तो इस notification में यहाँ दिया गया है कि जो आप form बर रहे हैं वो candidate ने जिन्होंने आज last date के दिन form बरे थे आज 5 वज़े के पहले जिन्होंने form बरे थे उन candidate का completion यानि completion नहीं हो रहा है और fee का जो है वो bank से deduction तो हो गया है बट उसका form complete नहीं हो रहा है उसके regarding ही M's ने जो है उसकी तारिक 20 अगस 2020 तक यानि date को बढ़ा दिया है दोस्तों यह date किस-किस candidate के लिए बढ़ाई है 20 तारिक तो बढ़ा दी है लेकिन कौन-कौन candidate के लिए बढ़ाई गई है यह भी दिवाए गया है अब आज पांच बज़े के पहले जिन्होंने रजिस्टर किया है उन candidate का जिनका payable has been deducted from bank but not reflected as said above उनका deduction तो हो गया है बैंक से लेकिन form में उनकी fees applicable नहीं हुई है और complete form नहीं बताया गया है केवल उनहीं के लिए यह जो date है वो 20 तारिक तक बढ़ाई गई है the closing date and time register will remain same 18 August 2020 up to 5 p.m. लेकिन जो form का fill up का registration का date है वो 18 तक ही माना जाएगा वो 18 को ही close हो गया है 5 p.m. पर या नहीं हुई है बैंक में दुबारा चेक कर सकते हैं और form की fees दुबारा पे कर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में अंतक बने ने रिख लिए धन्यवाद वीडियो अच्छे लगाता लाइक शेर जरूर कर दीजेगा फिर मिलेंगे दोस्तो थेंक्यू गुडबाई